हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माई चैनल और आप देख रहे हैं डिवाइन टैरो डबल फोर आज की वीडियो में हम टॉरस राशी वालों के लिए रीडिंग करने वाले हैं कि मई मंत में उनके फाइनाइन्स उनकी लब लाइफ और उनकी हेल्थ कैसे रहने वाली है टॉर व्रिशब राशी ही मैच करती है तब भी आप इस राशी को देख सकते हैं तो फ्रेंड्स ये एक जर्नल रीडिंग है जितनी आपके साथ मैच करती है उतनी रखिए बाकी जाने दीजिए तो चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं तो एरिस माई मंत के लिए आपके finance के लिए card निकले है The Tower, Reverse में Four of Cups, Eight of Cups, Ten of Pentacle आल ओवर अनर्जी के लिए आपका निकला है Strength का card और Bottom of the Deck है Queen of Pentacle तो friends आपके card कहते हैं कि आप किसी ऐसे job या business में हो सकते हैं जिसमें आप stuck feel कर रहे हैं उसमें आपको कोई फायदा नहीं हो रहा है आपको भी मालूम है लेकिन आप कोई action नहीं ले रहे आप किसी ऐसी job में हो सकते हैं कि आपके workplace में problem हो कोई ऐसा project हो जिसे आप ना कर पा रहे हो या उसमें उल्जन हो लेकिन आप कुछ बोल नहीं रहे हैं कि ऐसा नहीं हो कि job चली जाए same feeling आपको business को भी लेके है आप कोई action नहीं ले रहे हैं उसमें कि कहीं ऐसा नहीं हो मुझे और ज्यादा loss हो जाए या मेरा business बंद हो जाए किसी भी तरह के काम में है तो आपकी शूने में जाने वाली स्थिती है कि आपको पता सब कुछ है कि गलत हो रहा है सब कुछ लेकिन उसके लिए action नहीं लेना second week की भी आपकी same energy है आपको financially loss भी हो सकता है इसलिए careful रही है आपकी लापरवाही आपके लिए भारी पढ़ सकती है आपको नए-नए ideas की जरूरत है अगर एक तरीके से काम नहीं हो रहा है तो दूसरे तरीके से कीजी आजकल online सब कुछ online लोग लेते हैं आप अपने business को internet पे डाल सकते हैं उसका फायदा उठा सकते हैं तो अगर अगर आप नए-नए ideas यूज करते हैं तो definitely आपको फायदा होगा क्योंकि आपके मई के last week की आपकी energy बहुत अच्छी है आप मेंसे कुछ लोग ऐसा भी लगते हैं कि अपने पुष्टैनी काम को छोड़के आपके family business को छोड़के आप दूसरे business में दूसरी job में चले गए थे जिसमें आपको फायदा नहीं है तो आप अपनी family business में आएए वापिस उसमें मेहनत कीजिए आपको 100% फायदा होगा आप मेंसे कुछ लोग इस मन्त में team work भी कर सकते हैं अगर आप team work करते हैं पूरी इमानदारी के साथ में तो उसमें भी आपको फायदा होगा आप मेंसे कुछ लोगों को पुछत्यानी जमीन जयदात संबंदी फायदा भी हो सकता है या ये भी हो सकता है कि past में आपने कोई ऐसा investment किया हो जो आपको इस समय फायदा दे profit के साथ वो आपके पास वापिस आए इसमें से आपको ऐसा भी लगता है कि आप मेंसे कुछ लोगों को अचानक से भी धनलाब हो सकता है या ये हो सकता है कि आपका business बहुत अच्छा grow करने लग जाए और आप मेंसे कुछ लोगों को नई job भी मिल सकती है अगर पूरानी job में आप problem में है और नई job अगर आप नई job में जाते हैं तो नई job आपको 100% फायदा पहुचाएगी बहुत ज्यादा possibility है कि मई के last week में आपके finance आपका काम बहुत अच्छे तरीके से चलेगा all over energy भी आपकी strength के काट की है तो परेशानियां हैं आपके काम को लेके लेकिन आपको हिम्मत नहीं हारनी है आपको लगातार नई नई idea के साथ में आगे बढ़ना है चीजों को आपको बहतर करने की कोशिश करनी है queen of pentacle कहता है कि कोई ऐसी lady आपकी life में हो सकती है या कोई ऐसा mature बंदा आपकी life में हो सकता है जो आपके finance को बहतर करेगा तो उसकी advice को आप जरूर सुनिए वो आपको काफी heal कर सकता है आपको काफी support कर सकता है तो ये reading थी आपके finance को लेके तो अब हम देखते हैं कि मई के मन्त में आपके love relation कैसे होने वाले है तो Aries राशी आपके love relation को लेके card आए है एस of pentacle, queen of cup, ten of vents, the tower और all over energy के लिए है nine of swords, bottom of the deck है eight of cup तो आपके card कहते हैं कि आप अपने relationship को बहतर करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आपका रिष्टा आगे बड़े, आपके रिष्टे आगे अच्छे हो आप मेंसे कुछ लोग किसी mature बंदे से भी deal कर सकते हैं हो सकता है आपका partner आपसे बड़ा हो अब जिस भी बंदे से deal कर रहे हैं वो आपके लिए अच्छा है, इमानदार है लेकिन हो सकता है कि आप कुछ मुद्दों पर सहमत ना हो आप कहीं ना कहीं खुद को फसा हुआ महसूस कर रहे हैं ये भी हो सकता है कि आप अपने काम पे ज़्यादा focus कर रहे हो तो आप इस रिष्टे को time ना दे पा रहे हो किसी ना किसी वज़े से हो सकता है आप multitasking कर रहे हो आपके पास बहुत ज़्यादा काम हो तो आप बोज महसूस कर रहे हैं कि आपके पास relationship के लिए time नहीं है तो इसका असर पूरा सा आपके रिष्टे के उपर पढ़ रहा है ऐसा लगता है कि आप में से कुछ लोगों का break up भी हो सकता है और उसकी वज़े से आपकी जो all over energy आई है वो बहुत sadness की आई है आप अपने रिष्टों में इतने ज़्यादा फस चुके हैं कि वो रिष्टे आपके काम नहीं कर रहे हैं और ऐसा भी लगता है कि आप में से कुछ लोग अपने past के किसी relationship को लेके भी problem में है आप उसे भूले नहीं है या आप present में जो आपका रिष्टा है आप उस पे काम नहीं कर पारे क्योंकि आप past में कहीं अटके हुए हैं कुछ चीजों को लेके आपको पश्टावा भी हो सकता है तो आपको सला है कि अगर कुछ problem चल रही है तो आप एक बार बैट के बाद कीजिए अपने रिष्टो को आप सुधारने की कोशिश कीजिए टाइम हमेशा एकसा नहीं रहता है आगे आपका टाइम भी अच्छा आएगा तो मई मन्त में आपके relationship में कहीं ना कहीं थोड़ी सी problem है लेकिन अगर आप कोशिश करेंगे तो आप इससे बाहर भी आ सकते हैं तो ये reading थी आपके love relationship को लेके अब हम आपकी health को देख लेते हैं कि मई मन्त में आपकी health कैसी रहने वाली है Aries राशी आपकी health को लेके card आए है The Empress और supporting card है आपका eight of pentacles जो कि आपको ये कहता है कि आपकी health अच्छी रहेगी जो लोग married है वो conceive भी कर सकते हैं आपको good news मिल सकती है और अगर past में आपको कोई health issue थे तो उसमें भी आपकी recovery होगी आपको इस मन्त आपकी health अच्छी रहने वाली है लेकिन साथ ही आपको अपने work को schedule करने की जरूरत है आप अपनी health की तरफ भी पूरा focus करिए otherwise आप problem में आ सकते हैं ऐसा लगता है कि इस मन्त आप काफी काम करने वाले हैं और आप अपनी health को कही न कहीं ignore कर रहे हैं तो ignore मत कीजिए अपनी health की तरफ ध्यान दीजिए तो ये reading थी मैं मन्त के लिए आपकी I hope आपको पसंद आई होगी हम फिर मिलते हैं next video में तब तक के लिए take care thank you so much